Hi student, fifth class maths है ना, हाँ, एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री। सो हम थ्री पॉइंट थ्री आज सॉल्व करेंगे, लेकिन इसके पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट है वो समझ लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, है ना। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, सबसे पहले इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना पड़ेगा। To find the H C F using the factors, factors करके आपको क्या है H C F find out करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे ट्वेल्व है, ट्वेल्व के फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, one two three four six twelve, है ना, twenty, one two four five ten and twenty, ठीक है। इसके फैक्टर्स हो गए, ट्वेल्व के फैक्टर क्या हो गए, one two three four six twelve, twenty के फैक्टर क्या हो गए, one two four five ten and twenty, ठीक है। ऐसे आपको क्या करना है, इसमें कॉमन फैक्टर फाइंड करना है। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर तो इसमें कॉमन देखना है, तो कॉमन क्या है इसमें फोर है, तो इसका क्या हो गया, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर फोर हो गया, चलो ठीक है। एंड सेकेंड है find the H C F using the prime factorization. Prime factorization से आपको सॉल्व करना है, आप ट्री मेथड आप यूज़ करोगे या तो फिर ऐसे भी आप सोल्व कर सकते हो, जो अपन सिंपली क्या करते हैं फैक्टर निकालते हैं, टू से एट टाइम, टू से फोर टाइम, टू से टू टाइम्स एंड टू से वन टाइम, ऐसे भी आप निकाल सकते हो। ट्वेंटी सिक्स है ना, टू इंटू ट्वेंटी एट में, फिर ट्वेंटी एट के फैक्टर करने हैं ना, two into two into fourteen, ठीक है। ऐसे आपको क्या करना है, टू फिफ्टी सिक्स के भी फैक्टर आप निकालोगे, ठीक है। चलो H C F of the three numbers, अब थ्री नंबर्स का आपको कैसे एच सी एफ कैसे निकालना है, थ्री नंबर का एच सी एफ, ठीक है। टेन है, ट्वेल्व है एंड फिफ्टीन है। Ten one two five and ten निकालोगे ट्वेल्व के, one two three four six and twelve, ठीक है। फिफ्टीन के one three five and fifteen, ठीक है। ऐसे इसके क्या हो जाएंगे फैक्टर नि-, अ, निकल जाएंगे, ठीक है। यूजिंग द प्राइम फैक्टराइजेशन, तो सिंपली, अ, टेन के जब प्राइम फैक्टर करोगे तो टू इंटू फाइव में हो जाएगा, ट्वेल्व के two into two three five three into five, ठीक है। ऐसे आपको क्या करना है, फैक्टर निकालना है। एक मेथड और है इसमें using the, uh, continue division method, ठीक है। इसमें आपको क्या करना है, डिवीजन मेथड यूज़ करना है। सिंपली आप क्या करोगे, डिवाइड करोगे। जैसे यहाँ ट्वेंटी फाइव एंड एट्टी है, तो ट्वेंटी फाइव से एट्टी को डिवाइड करोगे तो कितने टाइम जाएगा, ये थ्री टाइम जाएगा, क्योंकि ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री करोगे तो सेवेंटी फाइव मिलेगा, ठीक है। सो, अ, है ना, अब, अ, सेवेंटी फाइव थ्री टाइम्स में इसको माइनस करोगे, ठीक है, कितना हो जाएगा ये फाइव हो जाएगा। फिर ट्वेंटी फाइव को अगेन यहाँ लिखोगे, ठीक है, फिर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ये कितने टाइम में जाएगा, फाइव टाइम में, ठीक है। तो S C F of the twenty five and eighty five, five हो गया, ठीक है। अब इसमें क्या है, थ्री नंबर्स गिवन है, यहाँ पे क्या है एग्जाम्पल और है, find the H C F of thirty and forty five and one hundred twenty three, ठीक है। चलो सबसे पहले हमें क्या करना है, थर्टी से फोर्टी फाइव को डिवाइड करोगे तो वन टाइम हो जाएगा, ठीक है। अब इसको माइनस करोगे, ठीक है, तो फिफ्टीन मिलेगा। हम थर्टी को यहाँ पे अगेन क्या करना है, लिखना है, कितने टाइम में जाएगा ये, थर्टी टू टाइम में जाएगा, ठीक है। तो H C F of the thirty and forty five is fifty, इसका एच सी एफ क्या हो जाएगा, फिफ्टी हो जाएगा, ठीक है। अब जो, अ, फिफ्टीन है, फिफ्टीन से किसको डिवाइड करना है, वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री को डिवाइड करना है ना। तो फिफ्टीन एट जा कितना होता है, वन हंड्रेड ट्वेंटी होता है एट टाइम में। इसको आप माइनस करोगे थ्री मिलेगा। फिफ्टीन को यहाँ लिखना है क्योंकि ये क्योंकि हम क्या करते हैं, छोटे नंबर से हमेशा बड़े नंबर को डिवाइड करते हैं ना, that is why हमें क्या करना है, ऐसे लिखना है, ठीक है। ये कितने टाइम में जाएगा, फाइव टाइम में जाएगा, तो इसका एच सी एफ क्या आ जाएगा, थ्री, ठीक है। यहाँ पे भी अगेन है find the H C F of eighteen, thirty six and forty five, ठीक है। इस नंबर को आपको क्या करना है, फाइंड करना है, ठीक है। तो एट्टीन से पहले सबसे पहले आप क्या करोगे, थर्टी सिक्स को डिवाइड करोगे, ठीक है। थर्टी सिक्स को डिवाइड करोगे कितने टाइम में जाएगा, ये टू टाइम में जाएगा, क्लियर, ठीक है। फिर अगेन एट्टीन से फोर्टी फाइव को क्या करना है, डिवाइड करना है। छोटे नंबर से हमें क्या करना है, बड़े नंबर को डिवाइड करना है, ठीक है, ये याद रखना है। एट्टीन से फोर्टी फाइव को डिवाइड करेंगे कितने टाइम में जाएगा, टू टाइम में जाएगा। फिर इसको माइनस करेंगे, अगेन एट्टीन को यहाँ लिखोगे एट्टीन, तो अब नाइन से एट्टीन को डिवाइड करोगे तो कितने टाइम में जाएगा, टू टाइम में जाएगा, है ना। जो इसका जो रिमाइंडर, रिमाइंडर मिलेगा वो जीरो मिल जाएगा, ठीक है। तो H C F of the eighteen, thirty six and forty five का क्या आया, नाइन आया, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट है एग्जाम्पल्स, आपको क्या करने समझने, देन अपन इस एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं इसके बाद।